किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। जैविक बागवानी, जी हाँ, क्या जैविक बागवानी संभव है? और हमें अगर शुरू से ही जैविक बागवानी करनी है तो हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? आज की वीडियो में यही मुद्दा है और इसके साथ-साथ वीडियो के अंत में मैं आपको दो से तीन एक मुख्य बातें और बताऊंगा। किसान साथियों, ये मेरा बाग है, इसमें साठ पौधे हैं जो मैं अक्सर दिखाता हूं। इस वीडियो से पहले थोड़ा आप दो सौ सैंतालीस नंबर की वीडियो अवश्य देखें, जिसका लिंक भी ऊपर आ रहा है। मैंने उस वीडियो में दिखाया था कि मैंने जब ये हाथ फैलाए हुए थे करीब डेढ़ माह पहले, तो इतनी दूर ये थे। अब देखिए, ये मेरे से जस्ट लगभग मैं बीच में खड़ा हूँ और ये टच हो गए हैं। ये पौधे दस बाई दस पर हैं, इलाहाबादी सफ़ेदा के हैं। अगर इसी प्रकार हम इन्हें बढ़ाते रहे तो यहाँ पर एक जंगल हो जाएगा और पौधे की जो पैदावार है वो भी घट जाएगी। ये था एक विषय। किसान साथियों, मुझ पर कुछ किसान भाई बार-बार सुझाव भी देते थे और थोड़ा सा आरोप भी, बड़ा मीठा आरोप भी लगाते थे कि त्यागी जी आप केमिकल को बढ़ावा दे रहे हैं। जी ऐसा बिल्कुल नहीं था। आप सबको पता है कि मेरी पृष्ठभूमि वैज्ञानिक की है, मैं फिजिक्स का विद्यार्थी रहा हूं और मेरी सोच थोड़ी सी क्या, क्यों, कैसे पर रहती है। जब मैंने बागवानी शुरू की तो मैंने ये निश्चय किया था कि मैं बागवानी जैविक ही करूंगा, लेकिन उस समय मेरा रिटायरमेंट नज़दीक आ रहा था। दो साल मैं बहुत व्यस्त था। मैंने बाग लगाया, बाग में कुछ गलतियां भी हुई जिन्हें मैंने आपको बाग लगाने से पहले की एक सीरीज में सब बातें बताई। जब पौधे मेरे छः सात महीने के हुए तो मुझे पहले यही ज्ञान था कि पौधे लगाने से पहले गड्ढा खोदो, उसमें थोड़ा खाद डाल दो, एक दो माइक्रो न्यूट्रिएंट डाल दो और गड्ढे में पौधे लगा दो और आपकी जैविक बागवानी शुरू हो जाएगी। ऐसा नहीं है। जब मुझे पता चला कि इसमें तो बहुत ज्ञान अर्जित करना पड़ेगा तो मैं अपने बैकग्राउंड में चल पड़ा उस कार्य की ओर। किसान साथियों, तब तक मैंने इनमें जो भी आप समझे केमिकल दिया, सब चीज़ दिया और बाग को बचाया। अब मेरा बाग इतना स्वस्थ हो गया है और धीरे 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 मैंने पहला कार्य ये देखा कि जैविक बागवानी के लिए आपको सबसे पहले खाद प्रबंधन करना पड़ेगा, यानी गोबर की खाद। अगर आपके पास गोबर की खाद अच्छी तरह से तैयार नहीं है तो आप जैविक बागवानी सोच भी नहीं सकते। और यही कारण था कि मैंने गोबर की खाद पर कई वीडियो बनाई।
उसके बाद शुरू होता है कि हमें इसमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। किसान साथियों, मैंने कई वीडियो में बताया कि गोबर की खाद आप कई प्रकार से तैयार कर सकते हैं। इस प्रकार तैयार करने में आपको अधिक पैसा नहीं लगेगा और आपकी बचत भी होगी। इसके अलावा मैंने यह भी प्रयोग किया कि जीवामृत बहुत अच्छी चीज़ है। आप अपने पौधों को प्रतिवर्ष जीवामृत दीजिए। जो दो सौ तिरपन नंबर की वीडियो है विनोद अरोड़ा जी की, उसमें उन्होंने सिद्ध भी किया है और मैं ये ढूंढता रहा ऐसे किसान जो इनका बहुत प्रयोग करते हैं। ऐसे मुझे कई किसान मिले जो जैविक बागवानी करते हैं, लेकिन थोड़ा 10 से 15 परसेंट वो अगर कोई ऐसी बात आ गई तो वो केमिकल करने से नहीं हिचकते। लेकिन कुछ हैं जो जैविक बागवानी करते हैं। इसके अलावा आपको क्या चाहिएगा? वो चाहिएगा वेस्ट डिकम्पोजर। जी हाँ, मेरे को पिछले वर्ष मैंने जब शुरू किया था तो वेस्ट डिकम्पोजर से मैं पत्तियों का रस बनाता था, पत्थर का रस बनाया मैंने और मैंने माइक्रोन्यूट्रेंट भी बनाए। लेकिन बाद में कई एक्सपेरिमेंट करने के बाद मुझे पता चला कि इसमें तीन चीज़ें बहुत कारगर हैं। पहला, अच्छी तरह 200 लीटर पानी में 2 किलो गुड़ के साथ जी वेस्ट डिकम्पोजर बनाइए। वेस्ट डिकम्पोजर बनाने के बाद उसे प्रत्येक सिंचाई में प्रति एकड़ 1000 लीटर से लेकर 5000 लीटर तक आप दे सकते हैं। आपके खेत में कोई भी ऐसी मृत वस्तु पड़ी हुई होगी, लकड़ी होगी, घास फूस होगा, सबको डिकम्पोज कर ये एक अच्छे खाद में परिवर्तित करेगा। आपकी ज़मीन भुरभुरी होगी। ये मेरा भी अनुभव है कि जो हम पत्तियों का रस बनाते हैं, पत्तियों का रस बनाने के लिए जो हम 10 तरह की पत्ती लेते हैं, कुछ लोग उसे 10 पर्णी अंश भी बताते हैं जिसे गाय के मूत्र में मिलाते हैं। वेस्ट डिकम्पोजर की ये खासियत है कि अगर आपके पास गाय नहीं है तो आप वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग कर सकते हैं। आप 10 प्रकार के पत्ते लीजिए, आखा लीजिए, नीम लीजिए, धतूरा लीजिए, वे सब चीज़ें जिन्हें जानवर नहीं खाते, इवन अमरूद के पत्ते भी ले लीजिए, आप यूकलिप्टस के पत्ते ले सकते हैं और उन सबको गलाइए, सड़ाइए। उस पर हमारी कई वीडियो हैं और डॉक्टर कृष्ण चंद्र की भी साथियों, जैविक बागवानी में आपको कुछ और चीज़ें चाहिए, उनमें से एक चीज़ मुख्य है बायो एजेंट्स। बायो एजेंट्स क्या होते हैं, इन पर मैंने एक वीडियो बनाई है और ये भी बताया है कि किस बायो एजेंट का प्रयोग आप पेस्टिसाइड या उसके साथ कर सकते हैं। ये जो ऊपर लिंक आ रहा है, इस लिंक को देखकर आप समझ सकते हैं। मैंने ये भी बताया था वीडियो में कि कौन से बायो एजेंट आप केवल ज़मीन में दे सकते हैं या बीज उपचार कर सकते हैं और कौन से बायो एजेंट का आप स्प्रे कर सकते हैं। बायो एजेंट के बारे में मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा। एक बहुत बड़ी भ्रांति है, मैंने कई वीडियो में देखा है और कुछ किसानों को कहते सुना है कि वो गुड़ डालकर उसे मल्टीप्लाई कीजिए। कृपया ऐसा न करें। आप इस चीज़ को टेस्ट करा लीजिए कि जो आपके एक ड्रम में रखिए, आप कोई भी जैसे ट्राइकोडर्मा घोल लीजिए और दूसरे में आप गुड़ के साथ उसको घोल लीजिए और तीन दिन बाद दोनों का टेस्ट कराइए, तो आपको ये पता चलेगा कि इसमें जीवाणुओं की संख्या कितनी है और इसमें नहीं है। ये जीवाणु कोई भी कंटामिनेशन जैसे गुड़ में होता है, गुड़ में केमिकल भी होता है, गुड़ में कुछ अशुद्धियाँ भी होती हैं, आपका पानी इन चीज़ों में जिंदा नहीं रह सकते। इवन के वातावरण में भी जो हवा में है इसका प्रभाव पड़ता है उन पर। किसान साथियों, एक बात सोचने की है, अगर हम इस प्रकार मल्टीप्लाई कर लेते जो ये हमारे बायो एजेंट हैं जैसे ट्राइकोडर्मा है, बवेरिया बसियाना है, सुडोमोनास है, तो फिर इनकी हमें दोबारा खरीदने की ज़रूरत क्यों नहीं पड़ेगी? ये आप ध्यान से सोचिए। आपकी जैविक बागवानी में बहुत नुकसान उठाएंगे अगर आपकी सोच वैज्ञानिक नहीं होगी और हर चीज़ को जो भी कोई सजेस्ट करता है उससे पहले ये सोचिए मैं क्यों कर रहा हूँ। आपके पास बायो एजेंट होने चाहिए। कुछ बायो एजेंट के नाम मैं बता रहा हूँ, मैंने अपनी वीडियो में बताए हुए हैं। ट्राइकोडर्मा आपके पास होना चाहिए, बवेरिया बसियाना आपके पास होना चाहिए, सूडोमोनास आपके पास होना चाहिए, बरसात के लिए मेटारिजियम एनेसोपोली आपके पास होना चाहिए, आपके पास बेसिलिस सबटिलिस होना चाहिए, बेसिलिस थुंगरिस होना चाहिए आपके पास में। इस प्रकार आपके पास वो सब बायो एजेंट होने चाहिए जिनकी आपको आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि जैविक खेती में एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, जैविक खेती में प्रिवेंटिव है, यानी आपको कीट न आए इसका इंतजाम करना पड़ेगा, लेकिन अगर कीट आ गए तो जब तक जैविक दवाई का असर होगा तब तक आपको बहुत नुकसान हो चुका होगा। किसान साथियों, एक बात और ध्यान रखना कि जब भी आप साल में काम करते हैं तो एक डायरी बनाइए और उसमें ये देखने की कोशिश करिए कि किस प्रकार के कीट किस समय आते हैं। ये जो पांच चीज़ें मैंने बताई हैं, आपके पास अच्छी गोबर की खाद होना चाहिए, आपके पास जीवामृत बनाने के साधन होने चाहिए, आपके पास वेस्ट डिकम्पोजर होना चाहिए, आपके पास पत्तियों का रस होना चाहिए और पांचवी आपके पास बायो एजेंट होने चाहिए।
ये कैसे बनते हैं और इनको किस प्रकार रखना चाहिए, किस प्रकार अप्लाई करना चाहिए, ये सब चीज़ें दी हुई हैं और मेरी कई वीडियो में भी हैं। और अब इस सीरीज में, जैविक बागवानी सीरीज में जो मैंने विनोद अरोड़ा जी की वीडियो से शुरू की है, मैं आपको इन सब चीज़ों को विस्तार से बताऊंगा। किसान साथियों, अभी आपने देखा होगा कि मैं अभी पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के इलाके में किसानों से मिला। ये थोड़े अलग सोच के किसान थे। मैं क्यों गया इन लोगों के पास में? ये कुछ अलग सोच के किसान थे जो कि बहुत अच्छी बागवानी करते हैं। अभी एक वीडियो आएगी जिसमें मैं दिखाऊंगा कि एक किसान किस प्रकार, जिसका बहुत अच्छा कीनू का बाग है, जिसका के बहुत अच्छी धान की खेती लेता है, सब चीज़ लेता है, वो दो लाख प्रति एकड़ नेट प्रॉफिट यानी बचत किस प्रकार अमरूद की बागवानी से करता है। मैं भी मिलवाऊंगा आपको उस किसान से। किसान साथियों, अब मैं कुछ ऐसी चीज़ों पर आता हूं कि जो कि मुझे लोग बहुत मैसेज करते हैं और लिखते हैं। कुछ कहते हैं जी मेरे पास पौधे हैं, आप कटिंग कर दीजिए। जी हाँ, कटिंग है। कटिंग पर मैंने बहुत अच्छा लेख भी लिखा हुआ है और ये बताया है कि कितनी वर्ष के पौधे की कटिंग किस समय करनी चाहिए। पहले डेढ़ साल हमें कैनोपी बनानी है और कैनोपी मैनेजमेंट पूरा मैंने अपनी वीडियो में बताया हुआ है। जब तक मुझे उसके पौधे की दूरी पता ना हो, जब तक मुझे ये ना पता हो इससे पिछली कटिंग कब की गई थी, जब तक मुझे ये ना पता हो कि ये पौधा कितने वर्ष का है, मैं इनके उत्तर नहीं दे सकता। और अगर आप नहीं पढ़ सकते, वेबसाइट पर है, वीडियो में बताया हुआ है, तो फिर आपकी सहायता कोई नहीं कर सकता। किसान साथियों, एक बात मैं और बताता हूँ, यूट्यूब पर बहुत सी वीडियो ऐसी पड़ी हैं कि गोबर के उपलों से जिब्रेलिक एसिड बनता है। एक उसी चैनल ने फिर कुछ महीने बाद बताया कि नहीं, जिब्रेलिक नहीं, इससे ह्यूमिक एसिड बनता है। किसान साथियों, इन नीम हकीम वाले वीडियो के चक्कर में बिल्कुल न पड़े। मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूं कि मैं एक टेस्ट करूंगा और ये भी बताऊंगा कि गोबर के उपलों से न तो ह्यूमिक एसिड बनता है और न ही जिब्रेलिक एसिड बनता है। इस बात की इन चर्चाओं में बिल्कुल न आए और इस प्रकार अपने बाग का सत्यानाश न करें। जैविक बागवानी में आपको इस प्रकार इन चीज़ों की तैयारी करनी है और सही तरह से उनकी देखरेख करनी है। कुछ भाई मैंने देखे हैं कि जब बागवानी करते हैं तो बीच में बेल वाली फसल बो देते हैं। बेल वाली फसल बोने से क्या होता है कि वहाँ पर पानी की अधिक ज़रूरत पड़ती है और वो पानी आपके पौधों की जड़ों को ख़राब करता है, पौधों के पत्ते पीले होने लगते हैं। मैंने बार बार कहा है, कि पौधों का रूट स्ट्रक्चर समझिए, जो मैं एक अलग वीडियो में विस्तार से बताऊंगा कि पौधों का रूट स्ट्रक्चर क्या होता है, उनकी जड़ें कितने प्रकार की होती हैं, कहाँ पर पानी देना चाहिए और कहाँ पर खाद देना चाहिए। चूँकि इवन के मेरे ग्रुप में मैं कहते कहते थक गया और कुछ लोग पर्टिकुलरली जो राजस्थान हरियाणा का जो रेतली वाला इलाका है जहाँ पर पानी कम रुकता है, ऐसे थाले बनाए हुए हैं कि वहाँ पानी भरा रहता है। किसान साथियों, एक बात और, उससे पहले मैं आपको एक पेड़ दिखाता हूं कि दो वर्ष के पेड़े पर, पेड़ इलाहाबाद सफ़ेदे पर कितना फल आया हुआ है। ये देखिए, आप इसको ध्यान से देखिए, देखिए गुच्छों में कितना फल है। इस पौधे पर कम से कम 200 से 250 अमरूद होंगे। ये देखिए, देखिए कितना कित, कितना अच्छा, कितना फल है। ये देखिए, इधर इधर देखिए, ये देखिए, ये अगर ये टहनी मजबूत नहीं होगी तो ये इसको तोड़ देगा, ये नहीं रख पाएगा। अभी मैंने इसकी बहुत ज़्यादा थिनिंग नहीं की, क्योंकि मेरा ये जो बाग है, ये जो लगभग डेढ़ से दो एकड़ का बाग है, बहुत अच्छे उस पर इवन की सर्दियों की फसल भी बिक गई मेरी। किसान साथियों, अगर आप लगन और थोड़ी सी मेहनत और थोड़ी सोच से जुड़ेंगे तो आप अवश्य सफल होंगे। फसल बहुत अच्छी होनी चाहिए, भाव थोड़ा कम मिल गया, कभी कभी ठीक मिल गया, उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ता है जितना कि इससे पड़ता है। अंतिम बात किसान साथियों, मैंने गुट्टी के कुछ पौधे बनाए थे। जब मैंने वो पौधे गुट्टी बंधवाई तो मैंने अनाउंस कर दिया कि ये गुट्टी के पौधे इतने पैसे के हैं, और मेरे पास पंद्रह दिन के बाद आने लगा। लोगों ने, काफ़ी लोगों ने, करीब सौ से ज़्यादा लोगों ने बुक कराए हुए हैं कि हमारे पौधे कब आएंगे, हमारे पौधे कब आएंगे, हमारे पौधे कब। मेरी हाथ जोड़कर विनती है कि ये मेरा पहला प्रयोग था और इसमें जो मैंने समय सोचा था उससे थोड़ा देर हो गया। आइए मैं आपको दिखाता हूं कि इस समय उन पौधों की क्या अवस्था है और मैं अभी आपके पास क्यों नहीं भेज रहा। पास जाएंगे आप, ये देखिए, ये गुट्टी थी जो हमने इस थैली में लगाई थी और ये नए पत्ते आ गए हैं इस पर। मैं इसे चाहूँ तो कल को ही डिस्पैच कर सकता हूँ, लेकिन जब तक मैं इससे संतुष्ट नहीं होऊंगा मैं नहीं भेजूंगा। कृपया थोड़ा धैर्य रखें। मेरे से बार बार डेट पूछते हैं, मैं पंद्रह अगस्त बताता हूँ, मैं तीस अगस्त बताता हूँ, मैं पंद्रह सितंबर बताता हूँ। थोड़े दिन में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका पौधा स्वस्थ होगा। चूँकि ये एक डब्बे में बंद होकर आएगा तो इसकी पत्तियों में इतनी जान होनी चाहिए कि ये कुछ दिन थोड़ा सा बिना धूप और हवा के भी रह सके। पौधा नहीं मरेगा, इसी को हार्डनिंग कहते हैं। आप देखिए, ये लाइम नंबर वन है, ये लाइम नंबर टू है। इस टाइम कितने अच्छे पौधे चल रहे हैं। ये देखिए, ये गुट्टी सब मैंने तैयार की है। ये देखिए इस पौधे में, मैं इन सबको भेजूंगा। और ये देखिए इसमें लेमन है और यहाँ पर ये लेमन है और यहाँ पर ये जो नंबर तीन है, लाइम नंबर तीन है, उधर लेमन रखा है।
किसान साथियों,
साथियों, क्या इतना बड़ा ललित का आपने अमरूद देखा है? ये देखिए, ये बरसात के अमरूद थे, क्या इतना बड़ा अमरूद देखा है आपने? और फल देखिए इस पर कितने आए हुए हैं। अभी मैंने इनकी थिनिंग कर तक की थी और इतने अच्छे पौधे हो गए। आपको भी थिनिंग करनी चाहिए, नहीं तो आपके बहुत छोटे रह जाएंगे अमरूद। ये देखिए, एक ही नहीं, आप अमरूद देखिए, ये देखिए, ये देखिए कितना बड़ा अमरूद, उधर भी देखिए। किसान साथियों, जो वीडियो एंटरटेनमेंट के लिए बनाई जाती हैं उन्हें देखिए आप, लेकिन उन पर मनन करने या उनका प्रयोग करने से पहले आप आंख मीच कर नहीं प्रयोग करें। बायो एजेंट के बारे में आपको अभी बहुत जानकारी नहीं है। एक वीडियो में जल्दी ही मैं दिखाऊंगा, चूँकि हमने ये जैविक बागवानी का कार्यक्रम शुरू कर दिया है। जो मेरा वो बाग था जिसमें मैंने खड़ा था, अब साठ पौधे लगा रखे हैं। अभी सितंबर के बाद पूर्णतः अगले साल तक हम जैविक बाग ही करेंगे उसमें, और उसके रिजल्ट समय-समय पर आपके साथ साझा करेंगे। हमने पिछले साल, मेरे साथ एक मेरे साथी हैं अमित भाटी जी, जींद हरियाणा के रहने वाले, हमने पूरे एक साल में ये तैयारी की कि किस समय कौन से कीटों का प्रकोप होता है, ताकि उसे समय से पहले ही हम उसे कंट्रोल कर सकें, जो कि जैविक बागवानी की आधारभूत संरचना है। उसके बाद आपने देखा होगा कि आप क्या सोच रहे थे कि मैं एक्सपेरिमेंट वैसे ही कर रहा था। नहीं, यही मेरा उद्देश्य था कि मैं गोबर की खाद अच्छी और सस्ती, मैं दो चीज़ों पर ध्यान रखता हूँ, अच्छी और सस्ती, और सब चीज़ों को टेस्ट करना। जीवामृत, जैसे एक किलो अगर खली डाल दें आप 200 में तो बहुत अच्छा जीवामृत बनता है। वेस्ट डिकंपोजर, पत्तियों का रस, बायो एजेंट। अगर मैं आपके सामने दो पैकेट बायो एजेंट के रख दूं तो आप ये नहीं पहचान पाएंगे कि इसमें ये महंगा क्यों है और ये छोटा होते हुए भी उत-, उसी प्राइस का क्यों है, ये बड़ा होते हुए भी उसी उतने ही प्राइस में क्यों है। आपको बायो एजेंट दो सौ रुपये में आपको एक किलो भी मिल सकता है और आपको ढाई सौ ग्राम भी हो सकता है। आने वाली वीडियो में मैं बताऊंगा कि दोनों में क्या अंतर है और ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो न अब तक आपने सुनी होगी और न सोची होंगी। बने रहिए अमेजिंग किसान के साथ और ये विश्वास रखिए कि जो भी करूंगा वो आपसे साझा करूंगा। अगर वो गलत होगा तो भी आपको दिखाऊंगा और सही होगा तो भी दिखाऊंगा, क्योंकि जो आदमी कार्य करता है गलती भी उसी से होती है, जो कार्य नहीं करता उससे गलती कभी नहीं होती। इन्हीं शब्दों के साथ आपसे विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।